कोरोना वाइरस के बचाब में केंद्र सरकार कोशिस कर रही है कि जल्द से जल्द सत्पतिसद वैक्सीनेशन हो सके जिसे लेकर जबलपुर पाटन SDM ने आज कटंगी इस्तित कार्याले में मुस्लिम समाज के लोगों के साथ मीटिंग कर वैक्सीन लगवाने की अपील की जबलपुर जिले को भी सत्पतिसद वैक्सीन लगाने का वियान तेज कर दिया गया है जिसे लेकर आज पाटन SDM शाहिद खान का टंगी पहुंचे और मुस्लिम समाज के लोगों के साथ मीटिंग कर समाज के हरवर्ग के लोगों को वैक्सीन लगाने की अपील की गई धर् जिदों से ऐलान कर सभी मुसलिम भाईयों को वैक्सीन लगाने के लिए जागरुक किया जाएगा वहीं SDM शाहिद खान का कहना है कि किसी भी धर्म के धर्माचारियों के दौारा किसी अव्यान के लिए जागरुक करना एक प्रचार प्रसार का हिस्सा है हम चाहते हैं कि कि जमाद में भी कहूँगा कि आप लोग भी लगवाई यह अधिक तर कि आपकी समयात में लोगों कम लगवाई लगसी कि यह क्या पज़या नहीं लगवाए हैं सब लोग ने एक एक डोज जादा लगा है अभी अभी दूसरे डोज अभी नहीं लगा वह दो महिना वाला सब्सक्राइब करने का लक्ष हमने अपने सामने रखा हुआ है जिसे हमें अगले तीन दिनों में पूल करना है तो इस संबंद में आज हमने मुस्लिम समाज के धर्म गुरूओं से मीटिंग की यहाँ पर 6 मस्जिद हैं कटनगी में उन सभी मस्जिद के इमामों के साथ मस्जिद के सदर के साथ हमने मीटिंग की और उनसे गुजारिश की कि कल सुक्रवार की नमाज के समय वो मस्जिदों स करें कि सभी मुसल्मान मार्द औरत बुजुर्ग बच्चे जो 18 वर्ष से अधी कुम्र के हैं सभी 100% वेक्सिनेशन करा लें सभी इमामों ने हमें आस्वासन दिया है कि वो कल इसका एलान कराएंगे और आज कुछ इमाम साहवान ने जिन्होंने पहली डोज नहीं ली थी उन उन लोगों के द्वारा भी वेक्सिनेशन करा लिया जाएगा जो अभी तक वेक्सिनेशन नहीं करा पाए हैं और हम अगले तीन दिन में कटंगी नगर पंचायत को 100% वेक्सिनेट करा करके एक लक्ष हासिल कर लेंगे बहरहाल जवलपुर जिले के पाटन इलाके में वेक्सिन लगवाने के लिए लोग आ रहे हैं वहीं कहीं कहीं कोई वर्ग वेक्सिन से परहेच कर रहा है देखना होगा कि प्रशाशन सत प्रतिशत वेक्सिन लगवाने में कब तक सफल होता है टाइम एट मध्यप्रदेश के जवलपुर से पवंतिवारी की रिपोर्ट